Hello everyone, I Deepak Singhal welcome you all to the platform of Legalstix Law School. तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले लीगल Current Affairs थी। वो Current अफेयर जो आप लोगों के जुडिशियल एग्जाम के लिए, जुडिशियल एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी स्टेट का अगर आप एग्जाम दे रहे हैं तो हम लोग कोशिश करेंगे कि इस प्लेटफॉर्म पर हर एक चीज़ों को एंटायरिटी से कवर करें। बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। हालांकि ये एक 10 से 15 मिनट का सेशन होगा जिसमें से अगस्त मंथ के हम कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आइए, और अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और आप पहली बार इस प्लेटफॉर्म पर आए हैं मेरी क्लास पे, तो it is just my humble request to kindly go for the subscribe button और बेल आइकॉन भी प्रेस कीजिए ताकि कल को जो भी Current Affairs की वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास आना चाहिए पहले ही, ताकि आप लोग अपने एग्जाम को एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी के साथ कवर कर सके। तो आइए शुरू करते हैं फर्स्ट Current अफेयर के साथ। Digital personal data protection act बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है भाई। अगर हम digital personal data protection act की बात करते हैं तो अभी हाल फिलहाल में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने अपना एसेंट दे दिया है इस बिल को। एसेंट दे दिया है बिल को, इसका मतलब अब ये लॉ बन गया है, क्योंकि हमको पता है कि भाई इंडिया में पार्लियामेंट्री सिस्टम फॉलो होता है जिसमें लॉ बनाने के लिए सबसे पहले बिल को पार्लियामेंट में लाना जरूरी है। पार्लियामेंट के दोनों हाउस उस बिल को सेपरेटली पास करेंगे, उसके बाद ये बिल जाएगा प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट बिल पर एसेंट देंगे और तब जाके वो बिल एक एक्ट बनेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसकी बैकग्राउंड के बारे में कवर कर लेते हैं। 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉग्नाइज किया था कि जो प्रिवेसी है ये आपका एक फंडामेंटल राइट है, और जिस केस, जिस लैंडमार्क जजमेंट और जिस लैंडमार्क केस में ये जजमेंट दी गई थी उस केस का नाम है KS Puttaswamy data protection act. बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है भाई। अगर हम digital personal data protection act की बात करते हैं तो अभी हाल फिलहाल में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने अपना एसेंट दे दिया है इस बिल को। एसेंट दे दिया है बिल को, इसका मतलब अब ये लॉ बन गया है, क्योंकि हमको पता है कि भाई इंडिया में पार्लियामेंट्री सिस्टम फॉलो होता है जिसमें लॉ बनाने के लिए सबसे पहले बिल को पार्लियामेंट में लाना जरूरी है। पार्लियामेंट के दोनों हाउस उस बिल को सेपरेटली पास करेंगे, उसके बाद ये बिल जाएगा प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट बिल पर एसेंट देंगे और तब जाके वो बिल एक एक्ट बनेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसकी बैकग्राउंड के बारे में कवर कर लेते हैं। 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉग्नाइज किया था कि जो प्रिवेसी है ये आपका एक फंडामेंटल राइट है, और जिस केस, जिस लैंडमार्क जजमेंट और जिस लैंडमार्क केस में ये जजमेंट दी गई थी उस केस का नाम है KS Puttaswamy versus Union of India case. इस केस को भी याद रखेंगे यार। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने लैंडमार्क जजमेंट देते हुए कहा कि जो प्रिवेसी है वो आपका एक फंडामेंटल राइट है। और इसी के बाद जस्टिस श्री कृष्णा कमेटी जो स्टेब्लिश करी थी मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने, उन्होंने प्रपोज किया इस पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल का एक इनिशियल ड्राफ्ट, मतलब किस तरीके से ये बिल काम करने वाला है। इस बिल के बारे में थोड़ी बहुत बात आपको बताऊं तो DPDP act मतलब digital personal data protection act, ये रेगुलेट करेगा the processing of digital personal data while ensuring the individual's right to protect their data and the need to process it for lawful purposes. तो देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव यहां से निकल कर आता है। जनरली प्रिवेसी जो कि आपका एक फंडामेंटल राइट है, उसको किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाए। हालांकि इस बिल में और भी बहुत सी डायमेंशंस हैं जो कि हम लोग फिलहाल इस क्लास में कवर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जैसे कि एक करंट अफेयर की क्लास है, मेरा काम केवल आपको एक इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव बताना है कि ये बिल किस चीज पर ज्यादा एम कर रहा है। चलते सेकेंड न्यूज की तरफ, और ये है रिफॉर्मिंग इंडियाज क्रिमिनल लॉज। ये बात तो खैर सभी को पता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हाल फिलहाल में लोकसभा में 3 नए बिल इंट्रोड्यूस करे, जिसकी वजह से जो पहले से ही एग्जिस्टिंग तीन जो क्रिमिनल लॉज थे उसको हटा दिया गया है। जैसे कि भारतीय न्याय संहिता 2023 ने रिप्लेस किया है इंडियन पीनल कोड IPC 1860 को। इसी तरीके से भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 इसने रिप्लेस किया है CrPC 1973 को, और उसी तरीके से भारतीय साक्ष्य बिल और जिसने रिप्लेस किया है इंडियन एविडेंस एक्ट ऑफ 1872 को। हालांकि ये तीनों एक्ट आप लोगों को प्रॉपरली पढ़ाए जाएंगे, क्योंकि बच्चों जुडिशरी के पेपर में ये तीनों अपने आप में ही एक सब्जेक्ट मान लीजिए। हालांकि ये तीनों के तीनों बिल स्टैंडिंग कमेटी को रेफर कर दिए गए हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यार इस बिल को लाने की जरूरत क्यों पड़ी है। तो अगर मैं यूनियन लॉ मिनिस्टर की बात करता हूं तो उन्होंने क्या बोला कि हमारी कंट्री में अगर सारे कोर्ट्स को मिला लिया जाए, supreme court, high court, subordinate courts, सभी कोर्ट को मिला लिया जाए तो तकरीबन 4.7 करोड़ केसेस ऐसे हैं जो पेंडिंग है। तो मतलब हम लोगों को इसको एड्रेस करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। इसके साथ टाइमली जस्टिस डिलीवरी हो जाए, मतलब कॉम्प्लेक्स लीगल प्रोसीजर और लैक ऑफ रिसोर्सेज की वजह से बहुत से अंडर ट्रायल जो है मतलब बहुत से अंडर ट्रायल्स जो है वो अपने फाइनल स्टेज तक नहीं पहुंच पाते हैं, जिसकी वजह से आप देखो तो वही जो टाइमली जस्टिस है जो सबको मिलना चाहिए, सबका फंडामेंटल राइट है, वो सबको नहीं मिल पा रहा है। इसी के साथ कन्विक्शन रेट बढ़ेगा। देखो भाई, अगर टाइमली जस्टिस आपको मिलेगा, अगर तो जो कोर्ट है उसमें पेंडेंसी ऑफ केसेस कम होगा, तो जाहिर सी बात है कन्विक्शन रेट बढ़ेगा। कन्विक्शन रेट मतलब जो नंबर ऑफ केसेस है वो बहुत जल्दी जल्दी सॉल्व होंगे, तो जाहिर सी बात है लोगों को सजा भी मिलेगी ऑन टाइम। तो criminal justice systems inefficiency including inadequate forensic investigation, policing deficiency and influence of powerful individuals on law enforcement contribute to low conviction rates around 50%। हमारे इंडिया में कन्विक्शन रेट वैसे तो बहुत कम है अगर देखा जाए तो। जाहिर सी बात है इस कन्विक्शन रेट को बढ़ाना पड़ेगा, और वो बढ़ेगा कैसे? जब टाइमली इन सभी केसेस का निपटारा हो जाए। पेंडेंसी ऑफ केसेस हमारे कोर्ट में कम होगा, लोगों को ऑन टाइम जस्टिस मिलेगा। चलते हैं थर्ड इंपॉर्टेंट, हालांकि ये हमारे जो union <clears throat> minister for home affairs है अमित शाह, जब ये बिल आ रहा था उस टाइम की इनकी फोटो है कि 1960 से 2023 तक कंट्री का क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम ने फंक्शन किया है उन लॉज के आधार पर जो लॉ ब्रिटिशर्स ने बनाए थे। इन्होंने सबको बोला कि I can assure the house that these bills will transform our criminal justice system. The aim will not be just to punish, but it will also be providing some kind of justice. बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसका एम केवल लोगों को पनिश करना नहीं है देखा जाए तो, बट साइड बाय साइड इसका एम लोगों को जस्टिस प्रोवाइड करना भी है। हालांकि आईपीसी की बात करें तो भारतीय न्याय संहिता में टोटल मिला के 356 सेक्शंस होने वाले हैं instead of 511 sections in IPC। पहले वाले में 175 सेक्शंस को अमेंड किया गया है, 8 सेक्शंस को ऐड किया गया है और 22 सेक्शंस को रिपील किया गया है। तो बच्चों ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मैं न्यूज कटिंग आप लोगों के लिए लेके आया हूं, उस समय के अखबार में जो न्यूज कटिंग छपी थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के लिए, और यह है chief election commissioner and other election commissioner appointment, conditions of services and term of office bill 2023। हमको पता है हमारे इलेक्शन कमीशन जो कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ECI election commission of India, जिसमें एट प्रेजेंट 3 लोगों की मेंबरशिप है, जिसमें एक इंसान तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और बाकी के जो 2 होते हैं वो इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं। तो इन्हीं सब मेंबर्स की अपॉइंटमेंट, इनके सर्विस की कंडीशन और इनके ऑफिस की टर्म से रिलेटेड ये बिल है। तो रिसेंटली जो यूनियन गवर्नमेंट है उन्होंने इंट्रोड्यूस किया इस बिल को राज्यसभा में, और जिसकी वजह से इस बिल ने रिपील कर दिया है election commission conditions of service of election commissioners and transaction of business act 1991। तो 1991 के अधिनियम को इसने रिपील कर दिया और ये बिल लेके आई सरकार हमारी राज्यसभा में। जाहिर सी बात है कि भाई इलेक्शन कमिश्नर्स और अदर इलेक्शन कमीशन के अपॉइंटमेंट को रेगुलेट किया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि अभी फिलहाल चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन का हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में जिक्र है। तो भाई आर्टिकल 324 की बात करें तो इलेक्शन कमीशन में एक इलेक्शन कमिश्नर होगा, मतलब चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा, और कुछ इलेक्शन कमिश्नर्स होंगे। कितने होंगे? जैसे कि प्रेसिडेंट डिसाइड करे उतने होंगे। फिलहाल आज की डेट में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में टोटल मेंबर 3 है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, जिसमें एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर है और बाकी के 2 अदर इलेक्शन कमिश्नर्स में आते हैं। भाई सुप्रीम कोर्ट ने Anup Barnwal versus Union of India judgment में यह डिक्लेयर किया था कि president shall make appointment of chief election commissioners and election commissioners on the advice of committee consisting of Prime Minister, leader of opposition in Lok Sabha, and in case if the leader of opposition in Lok Sabha is not available, then leader of the largest opposition party in Lok Sabha in terms of the numerical strength और Chief Justice of India. तो इन तीनों की उपस्थिति के अंतर्गत जो एक कमेटी बनेगी, वो कमेटी जिसका नाम फाइनलाइज करेगी चीफ इलेक्शन कमिश्नर की पोस्ट पर और इलेक्शन कमिश्नर की पोस्ट पर, वो लिस्ट सौंप दी जाएगी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को, और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को उसी लिस्ट के अनुसार फिर लोगों को अपॉइंट करना है। जैसे कि हमको पता भी है कि यार प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इंडिया का नॉमिनल हेड है। बहुत बार क्वेश्चन ना दिमाग में आता है कि सर अगर वो नहीं करना चाहता अपॉइंटमेंट किसी की तो क्या उसको डिक्लाइन कर सकता है? बच्चों बिल्कुल हाँ कर सकता है, उसके पास ये पावर है कि वो उसको मना कर दे कि सर नहीं कर रहा हूं अपॉइंट। बट अगर ये कमेटी दोबारा से उसका नाम फाइनलाइज करके प्रेसिडेंट को देती है तो अब इस बार प्रेसिडेंट मना नहीं कर सकता। मतलब ऑब्जेक्ट करने का प्रेसिडेंट को राइट तो है, बट बार बार नहीं, he can object only once. इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरफ, जो है government of national capital territory of Delhi amendment bill 2023। दोस्तों हमको पता है दिल्ली में ना एक अलग सी बहस छिड़ी हुई है। बहस क्या छिड़ी हुई है भाई? दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है, पहले तो ये समझ लो यूनियन टेरिटरी है, प्लस दिल्ली का चाणक्यपुरी रीजन एक वो पार्ट है जहां पर दुनिया भर की एम्बेसीज और हाई कमीशन है। तो जाहिर सी बात है दिल्ली में हमने एमसीडी को कंट्रोल करने के लिए एक लेजिस्लेटिव असेंबली का यहाँ पर एक प्रोविजन रखा है ताकि अरविंद केजरीवाल अपनी गवर्नमेंट चलाए। दिल्ली में रोड, सड़कें, नाले, ये सब इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बट अगर मैं बोलूं कि दिल्ली को कंप्लीट स्टेट बना दिया जाए तो देखिए ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल क्यों लगता है, क्योंकि यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट अपना रूल चलाना चाहती है। क्यों चलाना चाहती है? क्योंकि दिल्ली की हिस्टोरिक, अगर मैं दिल्ली का प्रोमिनेंट पोजीशन देखूं तो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले तो हमारे देश की राजधानी है, इसके साथ साथ दुनिया भर के सारे सेंटर चाणक्यपुरी रीजन में पड़ते हैं। प्लस आपके बैड पॉलिटिक्स के चक्कर में अगर इस रीजन में कुछ हो गया तो बेइज्जती तो इंडिया की ग्लोबल फोरम पर होगी ना। तो इसलिए पार्लियामेंट ने पास किया है government of national capital territory of Delhi amendment bill 2023। क्या कौन सा? Government of national capital territory of Delhi amendment bill 2023। आपको कमेंट सेक्शन पे लिख के देना है कि government of national capital territory of Delhi bill सबसे पहले कब लाया गया था। मैं थोड़ा हिंट आपको दे दूं, जब यह बिल लाया गया था तब अरविंद केजरीवाल की तरफ से इस बिल के बाद black day for Indian democracy भी बताया गया था। हालांकि अमेंडमेंट बिल में क्या अमेंड किया गया है, तो अब the ordinance giving Delhi Lieutenant Governor more powers over Delhi government was issued after the decision of Supreme Court in Government of National Capital Territory of Delhi versus Union of India case 2023। देखिए हमारे इस कैपिटल में एक टसल चल रहा है बहुत दिनों से, और वो टसल चल रहा है दिल्ली सेक्रेटरिएट को लेकर। भाई जाहिर सी बात है दिल्ली सेक्रेटरिएट हो या किसी भी स्टेट का सेक्रेटरिएट, यूपी सेक्रेटरिएट, हरियाणा या पंजाब सेक्रेटरिएट, वहां पे काम करने वाले आईएएस आईपीएस रैंक के जो अधिकारी होते हैं वो वही लोग होते हैं जो सरकार चुन के, मतलब जो सरकार बैठाती है। और जाहिर सी बात है सरकार उन लोगों को बैठाएगी जिन लोगों के साथ सरकार को काम करके मजा आता। बट प्रॉब्लम दिल्ली में क्या है कि दिल्ली सेक्रेटरिएट में जो ये लोग आईएएस ऑफिसर बैठे हैं, इन आईएएस ऑफिसर का ट्रांसफर, इनकी पोस्टिंग, ये दोनों ही लेफ्टिनेंट गवर्नर के हाथों में है। जबकि काम कौन करवा रहा है? काम करवा रहा है दिल्ली का चीफ मिनिस्टर, मतलब अरविंद केजरीवाल। तो यहां पर एक टसल क्या शुरू हो गई कि भाई दिल्ली सेक्रेटरिएट पे एटलीस्ट दिल्ली के चीफ मिनिस्टर को तो पावर मिले। कहने के लिए बात तो इनकी भी ठीक है, मगर on the other hand parliament क्या बोलती है कि सर नहीं दे सकते हैं क्योंकि दिल्ली कैपिटल है। तो फिलहाल जो भी है, तो मैं आपको बता देता हूं, फिलहाल इस अमेंडमेंट बिल में वो जो ऑर्डिनेंस लेकर आया गया था, अगर आपको याद आ रहा हो ऑर्डिनेंस, कौन सा ऑर्डिनेंस, जब सुप्रीम कोर्ट छुट्टी पे जाने वाला था उससे एक दिन पहले एक ऑर्डिनेंस लेकर आई सरकार, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जब ये केस पहुंचा ना तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि यार मतलब अभी ये 2023 का ही मामला है, सुप्रीम कोर्ट बोलती है इस केस में, मतलब government of India versus sorry GNCTD versus Union of India case, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने पहले ही बोल दिया है कि भाई एटलीस्ट दिल्ली सेक्रेटरिएट में पावर तो अरविंद केजरीवाल के पास होनी चाहिए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के इस डिसीजन के बाद एक ऑर्डिनेंस लेकर आया, कौन लेकर आया? सेंट्रल गवर्नमेंट लेकर आई एक ऑर्डिनेंस, जिसके बाद ये बात पूरी की पूरी तरह से पलट गई। दोबारा से जो बॉल है is in the दोबारा से जो डिसीजन मेकिंग बॉल है वो दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास आ गई है। हालांकि शुरुआत 2018 में आप देख सकते हैं जब सुप्रीम कोर्ट ने रूल किया था कि दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग पावर नहीं है और इसलिए उनको वही काम फॉलो करना पड़ेगा जो दिल्ली की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स उनको कहेगी करने के लिए। 2018 में यह बात कही गई थी। अब मैं Delhi national capital territory Delhi का एक गवर्नेंस मॉडल आप लोगों को बता दूं। भाई देखिए, स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट ऑफ 1956 में दिल्ली को यूनियन टेरिटरी घोषित किया गया था अंडर आर्टिकल 239। हालांकि दिल्ली को स्पेशल स्टेटस मिला एस बालकृष्णन कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद, जब 69th constitutional amendment act 1991 पास किया गया था, जिसने दिल्ली पर एक स्पेशल स्टेटस, मतलब दिल्ली को एक स्पेशल स्टेटस मिला, जिसके साथ दिल्ली नेशनल कैपिटल टेरिटरी होने के नाते दिल्ली में एक लेजिस्लेटिव असेंबली को भी ऑर्गेनाइज किया गया। बट दोस्तों यहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली राजनीति चलाने के लिए नहीं है, ये बात मैं आपको पहले ही बता दूं। It is not meant for bad politics, it is meant for the development of Delhi and Delhiites. तो फिलहाल आज की क्लास मेरे साथ यही तक। आशा करता हूँ ये चारों इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों को समझ में आए होंगे। आप लोगों के सजेशंस, आपके comment are most welcome dear, and if you need something else from you, do comment in the comment section, will surely address all your problems. और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर किए बिना इसको नहीं जाएंगेगा, क्योंकि आप भूल जाते हैं यार बाद में। चैनल प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के लिए। Thank you.